AtmaNirbhar Bharat की ओर एक ठोस कदम बढ़ाते हुए रक्षा मंत्रालय ने 101 रक्षा उपकरणों के आयात पर रोक लगाने का ऐलान कर दिया है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त मुदिता और आप सभी का हार्दिक स्वागत है MuDita IAS WaRriors पर। हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इस इंफॉर्मेशन को खुद शेयर किया है कि 101 जो डिफेंस इक्विपमेंट है इस पर हम रोक लगाने जा रहे हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि कौन से हैं वो उपकरण जिन पर लगाई जाएगी रोक, कब तक लगाई जाएगी रोक और इससे क्या लाभ होने वाला है आपको, हमको और भारत के निवासियों को। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की क्लास। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। साथ ही पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें, जिससे आगे आने वाले सभी यूजफुल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। परिचय या फिर ये देख लेते हैं कि आखिर मुद्दा क्या है। भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 101 रक्षा उत्पादों के आयात पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है, ठीक है। और इन्होंने जो ये नोटिफिकेशन जारी किया है इसे अपने ट्विटर पर भी शेयर किया है। रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि इन उत्पादों पर चरणबद्ध तरीके से प्रतिबंध लगाया जाएगा। इसका मतलब ये नहीं है कि एकाएक रोक लगा दी जाएगी, कुछ उत्पादों पर 2020 में ही ये प्रतिबंध शुरू हो जाएगा, उसके बाद कुछ 21 में और फिर आगे आने वाले वर्षों में, ठीक है। तो अब इसको सिंपल भाषा में समझ लेते हैं कि हमारे जो डिफेंस के लिए आपको पता है जल सेना, थल सेना, वायु सेना है, यानी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स है। इसके लिए हम अलग अलग डिफेंस इक्विपमेंट कुछ तो इंडिया में मैन्युफैक्चर करते हैं, कुछ हम अलग अलग कंट्रीज से मंगाते हैं, जैसे अमेरिका, रशिया। और हाल ही में हमने राफेल मंगाया है। अब राफेल हमने किस कंट्री से लिया है वो मुझे आप फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो इन इक्विपमेंट्स को हम बहुत सारा पैसा देकर अलग-अलग कंट्रीज से मंगाते हैं। तो उसमें से 101 इक्विपमेंट पे ये कहा गया है कि उसे हम यहीं पर अपने देश में निर्माण करेंगे और उसे नकारात्मक सूची में डालेंगे, मतलब उन पे बैन लगाया जाएगा और उन्हें इंपोर्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है। ये इंपोर्ट करना या आयात करना, दूसरे देशों से मंगाना और निर्यात करना मतलब होता है अपने देश से दूसरे देश में भेजना। तो ये है सिंपल भाषा में। अब नहीं मंगाएंगे तो क्या किया जाएगा, इन 101 वस्तुओं की खरीद घरेलू निर्माताओं द्वारा की जाएगी, यानी जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं, चाहे वो पब्लिक सेक्टर की हैं और चाहे प्राइवेट हैं, यहाँ पे पब्लिक और प्राइवेट दोनों के लिए कहा गया है, उनको ये प्रोजेक्ट्स दिए जाएंगे, वो घर में ही यानी भारत में स्वदेशी निर्माण करेंगी और उनसे डिफेंस को ये इक्विपमेंट्स दिए जाएंगे, ठीक है। जैसे कि डीआरडीओ हो गई हमारी, बेल हो गई, एचएएल जिसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड कहा जाता है, बहुत सारी कंपनीज हैं जो इक्विपमेंट्स, डिफेंस इक्विपमेंट्स भारत के लिए बनाती हैं। रक्षा मंत्रालय द्वारा कहा गया है कि 101 वस्तुओं की सूची में कुछ अन्य उत्पादों को भी शामिल किया जाएगा। अभी 101 का शगुन दे दिया गया है, लेकिन कहा गया है कुछ ऐसे इक्विपमेंट हैं जिन्हें शॉर्टलिस्ट किया गया है और आगे चलकर इस सूची में यानी इस लिस्ट में उन इक्विपमेंट को ऐड किया जा सकता है, ठीक है। तो 101 शगुन से शुरुआत की है, इसमें और भी इक्विपमेंट को ऐड किया जाएगा और और भी इक्विपमेंट को भारत में ही निर्मित किया जाएगा। रक्षा मंत्रालय ने 2020 और 21 के लिए पूंजी बजट को घरेलू और विदेशी खरीद भागों में विभाजित कर दिया है। यानी जो जी चालू फाइनेंशियल ईयर है, चालू वित्त वर्ष है, ठीक है, हमारा जो रनिंग चल रहा है, इसमें ही दो भागों में डिवाइड कर दिया है बजट को। एक वो जो हम विदेश से खरीदेंगे और एक वो जो घरेल घरेलू में निवेश करेंगे, घरेलू पूंजीगत निवेश करेंगे, यानी यहीं पे भारत में निवेश करेंगे। तो उसके लिए जो घरेलू पूंजीगत खरीद है उसके लिए बावन हज़ार करोड़ रुपए इसी वर्ष खर्च किए जाएंगे। मतलब ये जो रनिंग ईयर है 2020-21, बावन हज़ार करोड़ रुपए का खर्च किया जाएगा बजट भारत में ही। ये प्रोजेक्ट्स दिए जा सकते हैं पीएसयू को भी और प्राइवेट को भी दिए जा सकते हैं साल जो चल रहा है वर्ष। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी भी है और एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी भी है। अपॉर्चुनिटी है हमारे देश के बहुत सारी कंपनीज के लिए और उससे बहुत सारा रोजगार भी सृजन होने वाला है। तो ये तो हो गया थोड़ा सा इसका इंट्रोडक्शन। अब आगे देखते हैं इसके बारे में डिटेलिंग। प्रतिबंधित वस्तुएं, अब जिन वस्तुओं पे प्रतिबंध लगाया जाएगा उनके बारे में देख लेते हैं। यहाँ कुछ वस्तुओं को शॉर्टलिस्ट किया गया है, इसके अलावा पूरी लिस्ट की सूची जो है वो आगे आप देख सकते हैं। आयात पर प्रतिबंध लगाई जाने वाली इन 101 वस्तुओं की सूची में न केवल हल्की वस्तुएं शामिल हैं बल्कि उच्च प्रौद्योगिकी हथियार भी शामिल हैं। तो ऐसा नहीं है कि इसमें हमने कोई छोटी मोटी और हल्की चीज़ें रखी हैं, कुछ हल्की वस्तुएं भी हैं, पर उसके साथ साथ हाई टेक्नोलॉजी वाले जो हथियार हैं, इक्विपमेंट्स हैं, उनको भी ऐड किया गया है। तो वो क्या है, जैसे कि आर्टिलरी गन। आर्टिलरी गन क्या होता है? आर्टिलरी गन आर्मी के पास होता है, ठीक है, सरफेस टू एयर ये फाइट कर सकता है। इसके साथ असॉल्ट राइफल, लड़ाकू जलपोत, सोनार प्रणाली, मालवाहक विमान, सामान ले जाने के लिए जो विमान होते हैं, हल्के लड़ाकू विमान जो हल्के जेट फाइटर्स होते हैं वो, उसके लिए आपको पता है कि जो हमारा Tejas है जो एच ए एल ने बनाया है भारत में, जैसे कुछ उच्च प्रौद्योगिकी हथियार शामिल हैं, ठीक है। तो ये इस प्रकार के हथियार हैं जो काफ़ी अच्छे हैं, इनको भी स्वदेशी निर्माण किया जाएगा। दिसंबर 2021 के सांकेतिक आयात प्रतिबंध के साथ पहियों वाले बख्तरबंद लड़ाकू वाहन भी शामिल हैं। तो जो हमारी आर्मी है उसके लिए 5000 करोड़ रुपए ये 2021 में ही अनुमानित किए जा सकते हैं, जिससे वो कितने 200 AFV बनाएंगे, ठीक है। इसी के साथ नौसेना के लिए यानी नेवी के लिए बावन हजार करोड़ रुपए अनुमानित किए जा सकते हैं। किसके लिए? वो छह पनडुब्बियां बनाएंगे यानी सबमरीन। सबमरीन भी दो तरह की होती हैं, ठीक है, एक तो कमर्शियल, दूसरी न्यूक्लियर। तो हम न्यूक्लियर नहीं कमर्शियल सबमरीन्स बनाएंगे, ठीक है। न्यूक्लियर बनाने के लिए ज़्यादा टाइम और ज़्यादा टेक्नोलॉजी की ज़रूरत होती है, तो हम कमर्शियल पनडुब्बीज बनाएंगे यानी सबमरीन बनाएंगे। इसके साथ ही और क्या है, वायुसेना के लिए दिसंबर 2020 यानी इसी वर्ष में सांकेतिक आयात प्रतिबंध के साथ हल्के लड़ाकू विमान, हल्के लड़ाकू विमान जिसको मैंने आपको बताया Tejas M K one A यानी कि जो Tejas है सूचीबद्ध करने का निर्णय किया गया है। इसमें 123 हल्के लड़ाकू विमान के लिए लगभग कितने 85,000 करोड़ रुपए अनुमानित किए जाएंगे। ठीक है, तो इतने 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 पैसे ये ये घरेलू निवेश किए जाएंगे और ये इक्विपमेंट्स को तैयार किया जाएगा 2020 और 21 में जल सेना, थल सेना और वायु सेना के लिए अलग अलग। इन वस्तुओं के आयात पर प्रतिबंध वर्ष 2020 से 24 के बीच लगाया जाएगा। मैंने आपको बताया कि यह चरणबद्ध रूप से होगा, स्टेप बाय स्टेप, तो कैसे होगा वो देख लेते हैं। इस सूची में से कुल 69 वस्तुओं के आयात पर इसी वर्ष दिसंबर माह से प्रतिबंध लगाया जाएगा, यानी 2020 दिसंबर 2020 से 69 चीज़ों पर हम बैन लगाने वाले हैं, उसे नकारात्मक सूची में शामिल करने वाले हैं। जबकि 11 वस्तुओं के आयात पर 2021 के अंत तक यानी 2021 के दिसंबर तक, और उसके बाद बाकी बची हुई 12 वस्तुओं पे 2023 तक और 8 वस्तुओं पे 2024 तक, यानी कि 2024 तक ये कंप्लीट 101 वस्तुओं पर हम बैन लगा देंगे। तो इस तरीके से स्वदेश में ही हम क्या करने वाले हैं, निर्माण करने वाले हैं धीरे धीरे, और लगभग 70 वस्तुओं का इसी वर्ष में Import रोक दिया जाएगा। पूरी लिस्ट है जिन वस्तुओं पर प्रतिबंध लगाया जाने वाला है और यहाँ पे ईयर दिया हुआ है कि किस वर्ष पर इन पे रोक लगा जाएगा, जिसमें आप देख सकते हैं short range surface to air missile जिसे लैंड वेरिएंट कहते हैं, इसे 2020 में ही रोक दिया जाएगा। टुवर्ड आर्टिलरी गन जिसका 155 mm टू 52 CAL ये इसकी लेंथ दी हुई है। ट्रैक्ड सेल्फ प्रोपेल्ड गन है, इस पे रोक लगाया जाएगा। Multi barrel rockle launcher rocket launcher है, इस पर लगाया जाएगा। साथ ही में कुछ और इक्विपमेंट्स हैं जैसे water jet fast attack craft है, सर्वे वेसल है, इसके अलावा बुलेट प्रूफ जैकेट्स होते हैं, ठीक है, कुछ पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट्स हैं, ई डब्ल्यू सिस्टम है, light weighted rock rocket launcher है। तो इसके साथ ही ये पूरी लिस्ट जो है इसे शो कर पाना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन मैं इस पूरी लिस्ट को आपके लिए अवेलेबल करा दूंगी टेलीग्राम पर, जहां पे आप पूरी लिस्ट देख सकते हैं 101 इक्विपमेंट कब और कैसे लगाई जाएगी इन पर रोक। अब देखते हैं कि क्या होगा इससे भारत को लाभ, यानी भारत को इससे क्या बेनिफिट होने वाला है। सबसे पहले तो AtmaNirbhar Bharat तथा स्वदेशी निर्माण की ओर एक बड़ा कदम होगा, क्योंकि जो आत्मनिर्भर का प्लान तैयार किया गया है उसमें ये एक बूस्टअप देने वाला है, क्योंकि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है और जो हमने इक्विपमेंट शॉर्टलिस्ट किए हैं वो बनाने में इंडिया पूरी तरीके से कैपेबल है। ऐसा नहीं है कि पहले लिस्ट जारी कर दी गई है और फिर सोचा जाएगा कैसे बनाना है।
पहले ही जल सेना, थल सेना, वायु सेना तीनों से विचार विमर्श किया गया है। उन लोगों ने पूरी राय दी है कि हाँ ये चीज़ यहाँ बनाई जा सकती है और अवेलेबल है, ऑलरेडी बहुत सारे इक्विपमेंट है जो डीआरडीओ बना चुका है, ठीक है। तो ये सारा प्लानिंग करने के बाद ही इन पर रोक लगाई जा रही है। तो इसके बाद इसको और ज़्यादा बूस्टअप मिल जाएगा, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स दिए जाएंगे पब्लिक को भी और प्राइवेट सेक्टर को भी। अब इससे क्या होगा, इससे जब उनके प्रोजेक्ट्स, मान लो वो साल में पाँच प्रोजेक्ट कर रहे थे, अब साल में दस प्रोजेक्ट करेंगे तो उन्हें एम्प्लॉयज़ भी ज़्यादा चाहिए होंगे। अब क्या होगा, हमारे इंजीनियर्स और साइंटिस्ट को और ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है और उन्हें बहुत ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है इंडिया में ही। इसके साथ ही घरेलू रक्षा उत्पाद विनिर्माताओं के लिए विशेष अवसर होगा। जो इंडिया में मैन्युफैक्चर करते हैं उनके लिए अच्छा ये अवसर होगा कि वो और ज़्यादा टेक्नोलॉजी, जब उन्हें पैसा दिया जाएगा, मतलब निवेश किया जाएगा, तो वो जिन चीज़ों पे नहीं खोज कर रहे थे, काम नहीं कर रहे थे, उन चीज़ों को भी बनाएंगे। साथ में भारत का रक्षा विनिर्माण क्षेत्र घरेलू बाजार की आवश्यकताओं को पूरा करने के साथ साथ एक निर्यातक बनकर भी अर्थव्यवस्था को बढ़ाने में मदद कर सकता है। मतलब केवल हम अपनी आवश्यकता के लिए नहीं, भारत ऐसा है कि अपनी ज़रूरत को पूरा करने के साथ साथ वो एक्सपोर्ट करने के लिए भी कुछ आने वाले वर्षों में बनाना शुरू कर देगा। और जब हम एक्सपोर्ट करेंगे तो डॉलर्स आएंगे और हमारी इकोनॉमी जो है फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने का जो ड्रीम है वो कंप्लीट हो पाएगा। और इसका एक अच्छा उदाहरण आप देख सकते हैं कि जो हमारा इसरो है, इसरो ने जब सैटेलाइट लॉन्च करने स्टार्ट किए और नैनो सैटेलाइट बनाए, तो नैनो सैटेलाइट इतने कम किफ़ायती दाम में लॉन्च किए कि केवल इंडिया के लिए नहीं, अमेरिका, रशिया, अलग-अलग डेवलप्ड कंट्री के लिए इंडिया ने 2019 में नैनो सैटेलाइट लॉन्च किए हैं। ये एक बेस्ट एग्जाम्पल है कि कम प्राइस में इंडिया अच्छे से काम करना जानता है। तो आगे आने वाले समय में रक्षा इक्विपमेंट यानी डिफेंस इक्विपमेंट भी इंडिया एक्सपोर्ट करने की कैपेबिलिटी रखता है। इसके साथ ही 2015 से बीच, पंद्रह से 20 के बीच एक अनुमान आंकड़ा है कि लगभग 3.5 लाख करोड़ रुपए जो हैं वो खर्च किए गए हैं। किसके लिए? 260 योजनाओं के लिए जो हमारी डिफेंस है। साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं ये बीते वर्ष में पाँच साल में डिफेंस के लिए, और होने भी चाहिए क्योंकि डिफेंस पावर जिसकी मजबूत होती है वही राज करता है। और ऐसा अनुमान है कि आगे आने वाले छः से सात साल में या लगभग आप यही पाँच छः साल में सोच सकते हैं चार लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। तो जब चार लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे तो उसका कुछ भाग भारत में भी रहना चाहिए, मतलब घर में भी आना चाहिए, क्योंकि अगर हम जो वो पैसा बाहर देते हैं तो उनके लिए अपॉर्चुनिटी बढ़ती है, लेकिन अगर वो पैसा यहाँ पे निवेश होगा तो इंडिया के लिए अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी, यहाँ के लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी। ठीक है, तो ये पूरा मास्टर प्लान है जो पूरा प्लान करके तैयार किया गया है। अब इसके बाद देखते हैं, एक निष्कर्ष देखते हैं कि क्या इसका कंक्लूजन निकलता है और आपकी क्या राय है वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि हर किसी को अपनी व्यक्तिगत राय देने का इस भारत में पूरा अधिकार है। निजी कंपनियों की भागीदारी के साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को बढ़ावा मिलने की उम्मीद है, क्योंकि यहाँ पे ऐसा नहीं कहा गया है कि केवल पीएसयूज बनाएंगी, कहा गया है पब्लिक प्लस प्राइवेट दोनों को प्रोजेक्ट्स दिए जाएंगे। तो यहाँ पे अगर आप गवर्नमेंट की बात करें तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड है जिसने हमारा Tejas बनाने का प्रोजेक्ट लिया हुआ है, एच ए एल के नाम से जानते हैं, बी ई एल के नाम से जानते हैं जिसको भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड है, ये बहुत सारे रडार वगैरह बनाता है। डी आर डी को, डी आर डी ओ को जानते हैं आप, defence research and development organisation है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है वो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। और डी आर डी ओ काफ़ी अच्छे ऑलरेडी प्रोजेक्ट्स बनाता रहता है और लॉन्च करता रहता है। तो इसके साथ ही एल एंड टी है, वो प्राइवेट कंपनी है। तो ये जो प्राइवेट और गवर्नमेंट है, ऐसा कहा गया है कि दोनों को ही प्रोजेक्ट्स दिए जाएंगे, तो इससे दोनों को ही फ़ायदा होगा और दोनों ही काम करेंगे, और हो सकता है कुछ प्रोजेक्ट दोनों साथ मिलकर भी करें, प्राइवेट एंड पब्लिक। रक्षा उत्पाद में घरेलू निवेश से रोजगार सृजन की संभावनाएं बढ़ेंगी। जब घर में निवेश होगा, प्रोजेक्ट्स बढ़ेंगे, तो जाहिर सी बात है बहुत सारे इंजीनियर्स को और बहुत सारे लोगों को इस चीज़ में काम मिलने वाला है, क्योंकि उन्हें एम्प्लॉय चाहिए होंगे, लोकल एम्प्लॉयज़ चाहिए होंगे, ठीक है। तैयारी, अब एक बात ये निकल के आती है कि जो हमने प्लान की है, प्लानिंग की है, वो बहुत अच्छी है, लेकिन जो तैयार योजना का कार्यान्वयन है वो सटीक तरीके से किया जाना चाहिए। यानी प्लानिंग तो आपने बहुत अच्छे से कर ली कि हाँ इस तरीके से आपको प्रीलिम्स करना है, इस तरीके से मेन करना है, लेकिन जब तक आप टाइम टेबल फॉलो करके उस तरीके से पढ़ाई नहीं करेंगे तब तक वो चीज़ रिजल्ट नहीं आएगा। तो उसी तरीके से जो हमने ये पूरा मास्टर प्लान तैयार किया है, अगर इसका सही से कार्यान्वयन नहीं होगा तो ये चीज़ रियलिटी में उभर के नहीं आएगी। तो इसका सटीक तरीके से पूरा होना ज़रूरी है। और कुछ चुनौतियां भी आपसे पूछी जा सकती हैं, यहाँ पे मैंने ऐड नहीं किया है कि क्या चुनौतियां आ सकती हैं, तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं कि चुनौतियां क्या हैं, कि सही टाइम पे वित्त का मतलब आवंटन ना होना, पैसों का आवंटन ना होना, या फिर क्या है कि प्राइवेट और पब्लिक दोनों को दिया जाएगा, एक पब्लिक सेक्टर को प्रोजेक्ट दिया गया, एक प्राइवेट सेक्टर को दिया गया। आपको पता है कि जो प्राइवेट सेक्टर वाले हैं वो अपने प्रोजेक्ट को टाइम से पहले कंप्लीट करने में विश्वास रखते हैं, अगर उन्हें मार्च का समय दिया है तो वो जनवरी में प्रोजेक्ट को डिलीवर करने के लिए तैयार होते हैं। वहीं अगर आप पब्लिक सेक्टर यानी गवर्नमेंट की बात कीजिए, उनके जो प्रोजेक्ट्स होते हैं अगर उन्हें मार्च का टाइमलाइन दिया है तो वो उस चीज़ को मार्च में ये सोचते हैं कि और एक्सटेंड हो जाएगा और वो अप्रैल मई तक भी तैयार नहीं होते हैं, मतलब टाइम कंस्ट्रेंट। तो यहाँ एक कंपटीशन की स्थिति आ जाएगी, ठीक है। दूसरा ये है कि अगर साथ में काम करने के लिए कोई प्रोजेक्ट मिल जाता है तो वहाँ किस परी-, किस तरीके से दोनों कॉर्पोरेट कर पाएंगे, किस तरीके से दोनों काम कर पाएंगे, और जो टाइम दिया गया है कि इस टाइम लाइन में आपको प्रोजेक्ट्स डिलीवर करने हैं, क्या उस पर ये लोग टाइम पे काम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, ये कुछ चुनौतियां हो सकती हैं। वैसे ऑल ओवर जो पूरा डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट है वो काफ़ी ही अच्छा है, अगर वो उसी तरीके से होता है तो ये हमें अच्छे रिजल्ट्स देगा।
This is complete overview of this topic. I hope आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, जिससे मैं और भी अच्छा कंटेंट आपके लिए बनाती रहूँ। देखने के लिए थैंक यू सो मच।